नमस्ते दोस्तों, आप देख रहे हैं lifestyle with Sangeeta Jha. आज हम बना रहे हैं rava idli. ये देखिए हमारा इडली कितना सॉफ्ट बना है और बहुत ही हेल्दी है। ये ब्रेकफास्ट के लिए बहुत ही अच्छा ऑप्शन है और टिफ़िन के लिए भी। ये देखिए मैंने इसी को थोड़ा सा फ्राई करके अलग ट्विस्ट दिया है। आगे वीडियो में आप इसको देखेंगे, ये भी बहुत ही टेस्टी लगता है और बहुत ही सॉफ्ट बना है। बच्चे बहुत पसंद करेंगे इसको। आइए वीडियो में देखते हैं कैसे बनता है। इसके लिए मैंने एक पैन लिया है। पैन जब हल्का सा गर्म हो जाएगा फिर उसमें एक कप रवा डालेंगे। रवा को डाल के हल्का सा दो मिनट के लिए भुनेंगे। हमें इसका कलर भी नहीं चेंज करना है और हमें इसको बस दो मिनट के लिए इसको सेकना है ताकि हमारा रवा में अगर मॉइस्चर हो तो वो निकल जाए। ये देखिए, और इससे रवा का जो टेस्ट है ना, उसका कच्चापन भी दूर हो जाता है और बहुत ही टेस्टी लगता है। एक बार आप इस तरह से ट्राई करके देखिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। ये देखिए, रवा को मैंने रोस्ट कर लिया है, बिल्कुल ड्राई, नो ऑयल डाला है, कुछ भी नहीं, बिल्कुल ड्राई रोस्ट किया है। आप भी इस तरह रोस्ट कर लीजिएगा। उसके बाद मैंने यहाँ पे आधा कप दही डाला है। अब इन दोनों को अच्छे से मिक्स करेंगे। जितनी पानी की रिक्वायरमेंट होगी उतनी ही पानी डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स करके एक पेस्ट बना लेंगे। अच्छे से मिक्स करना हमें ताकि इसमें कोई लम्स ना रहे और जितना पानी लगेगा थोड़ा-थोड़ा करके डालना है। एक ही बार दोस्तों मत डालिएगा, नहीं तो इससे ये गीला हो जाएगा। इसको अच्छे से फेंट लेंगे ताकि पूरे लम्स निकल जाएं और अच्छे से रवा और दही मिक्स हो जाए। ये देखिए मैंने इसको एक मिनट तक मिक्स किया है और ये अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसको पंद्रह मिनट के लिए ढककर छोड़ देंगे ताकि रवा जो है वो फूल जाए। अब एक पैन लेंगे, पैन में थोड़ा सा राई डालेंगे। राई जब चटकने लगेगा तो थोड़ा सा कड़ी पत्ता डालेंगे और करी पत्ता जब तड़क जाएगा तब फिर हम इसमें थोड़ा सा चना का दाल, थोड़ा सा उड़द का डाल देंगे। दोनों मैंने एक एक चम्मच लिया है। इन सबको अच्छे से रोस्ट करेंगे ताकि चना का दाल और उड़द का दाल अच्छे से पक जाए। जब ये दोनों दाल पक जाएगा फिर इसमें हरी मिर्च डालेंगे। आप वो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। हरी मिर्च अगर बच्चों को देना है तो थोड़ा कम डालें और बड़े के लिए है तो आप आराम से डाल सकते हैं। ये देखिए इसमें थोड़ा सा प्याज, थोड़ा सा शिमला मिर्च, थोड़ा सा गाजर मैंने घिस के डाला है ताकि कोई भी खाते वक्त मुंह में चंक्स जैसा ना आए। इन सबको अच्छे से रोस्ट करना है हमें, हमें पकाना नहीं है, इसके मॉइस्चर को केवल निकालना है ताकि इसका कलर भी बरकरार रहे और हमारा जो इडली है वो देखने में बहुत ही अच्छा लगे। ये देखिए, इस सबको अच्छे से मैंने हाई फ्लेम पे भून लिया है और थोड़ी सी हल्दी डाल दी है ताकि हमारी इडली की जो कलर है वो थोड़ी और भी अच्छी लगे, ताकि बच्चों को देख के ही मुँह में पानी आ जाए, है ना बेस्ट आइडिया। ये देखिए, ये सारे सब्जियाँ जो हैं वो भुन गई है। आपके घर में जो भी सब्जी हो आप वो डाल सकते हैं, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि जो मैंने डाला आप वही डालें, जो भी अवेलेबल हो वो आप डाल सकते हैं। ये देखिए, सूजी बहुत अच्छे से भीग गया है। अब हम इसमें जो भुना हुआ वेजिटेबल था, सब्जी था, उसको डाल देंगे। उसको डालने के बाद अच्छे से उसको हमें मिक्स करना है। ये देखिए, हमारा जो सब्जी है वो कितना एकदम खिला खिला और उसे कलर भी नहीं गए हैं, बिल्कुल परफेक्ट है। ऐसा ही हमें बनाना है। अब इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे, आराम से इसको मिक्स करिएगा। ये देखिए, और जितना भी पानी का रिक्वायरमेंट हो वो थोड़ा थोड़ा पानी आप डालते जाइएगा। और मैंने यहाँ पे स्वाद के अनुसार नमक डाला। इससे पहले दोस्तों मैंने नमक नहीं डाला था। अब मैं इसमें नमक डाल के और थोड़े थोड़े पानी डाल के इसका एक अच्छा सा पेस्ट बना लूँगी। जो इडली का बैटर होता है मार्केट में मिलता है, बस वैसा ही बैटर हमें थिक सा बनाना है। इसमें मैंने थोड़ी सी धनिया पत्ती दी है ताकि इसका स्वाद और भी बढ़ जाए। इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ये जब स्टीम हो जाएगा किसी को पता ही नहीं चलेगा कि इसके अंदर हमने क्या-क्या डाला है। ये भी बच्चों को खिलाने के लिए बहुत अच्छा ऑप्शन है ताकि उन्हें पता भी नहीं चले और वो सारे वेजिटेबल्स जो उन्हें पसंद नहीं है वो खा लेंगे। ये देखिए, अच्छे से उसको मिक्स करेंगे हम, हल्का हल्का पानी डालते जाएंगे। दोस्तों एक बार पानी मत डालिएगा। उसके बाद मैंने यहाँ पे एक चम्मच फ्रूट सॉल्ट डाला है, जो इनो होता है ना वो, उसका एक सैसे मैंने यहाँ पे डाला है। थोड़ा सा पानी डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और इसको अच्छे से फेंटना है ताकि जो इनो है वो पूरे से अच्छे से मिक्स हो जाए, तभी हमारा इडली जो है वो फुला फुला और एकदम स्पॉन्जी बनेगा। ये देखिए, इसको अच्छे से फेंट लिया है हमने। उसके बाद हम इडली स्टैंड लेंगे, इसमें थोड़ा सा ऑयल लगाएंगे। ऑयल आप अच्छे से लगाइएगा, नहीं तो इडली निकलने में परेशानी होती है। ये देखिए, अच्छे से ऑयल लगा दिया है और उसके बाद जितना आपका उस इडली के स्टैंड में आएगा बैटर एक पोर्शन में, उतना उतना आपको डालते जाना है। ये देखिए, मैंने यहाँ पे इडली के बैटर को अच्छे से इडली स्टैंड में डाल दिया है और हमारा इडली स्टैंड जो है वो गर्म हो रहा है पानी उसमें। दोस्तों वो पहले से आप तैयार रखिएगा, नहीं तो फिर आप इडली डालिएगा फिर वो पानी गर्म होगा तो आपका इडली अच्छे से फूलेगा नहीं, इसलिए आप पहले से पानी गर्म करने के लिए डाल दीजिएगा और इडली स्टैंड जो है वो अच्छे से हमारा ये देखिए, हमने लगा दिया है उसको और हमारा इडली जो है वो उसको अच्छे से ढक देंगे ताकि कहीं से भी स्टीम ना निकले और ये 10 से 12 मिनट में इडली बन जाता है। अब दोस्तों आते हैं चटनी बनाने के लिए। चटनी के लिए मैंने यहाँ पे थोड़ी सी मूंगफली, थोड़ी सी तिल और थोड़ा सा चना लिया। चना जो भुना हुआ मिलता है ना, जिसको दलिया बोलते हैं हमारे इधर, आपके इधर क्या बोलते हैं मुझे नहीं पता, बट ये दलिया के नाम से मिलता है, ऑनलाइन स्टोर में भी मिलता है। ये देखिए, इसमें थोड़ी सी हरी मिर्च, थोड़ा सा लहसुन डाल के पानी डालेंगे और इसका एक अच्छा सा पेस्ट बना लेंगे और नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग आप डाल दीजिएगा। ये देखिए, हमारा जो चटनी है वो पिसकर तैयार है। है ना कितना अच्छा लग रहा। ये बहुत ही स्वादिष्ट लगता है दोस्तों। इसको हम तड़का डालेंगे। तड़का के लिए क्या करेंगे, पहले थोड़ा सा ऑयल लेंगे, फिर थोड़ी सी हम इसमें राई डालेंगे। राई डालने के बाद थोड़ा सा कड़ी पत्ता और लाल मिर्च डालेंगे। ये देखिए हमारा राई जो तड़क रहा है, अब हमने लाल मिर्च डाल दी है सूखी हुई और थोड़ी सी कड़ी पत्ता डाल देंगे। ये देखिए हमारा तड़का जो है वो अच्छे से हो गया है। अब हम इसको तड़के को अपनी चटनी वाली बाउल में अच्छे से डाल देंगे। ये देखिए, और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि ऑयल जो है वो पूरी चटनी में अच्छे से मिक्स हो जाए। तो ये बहुत ही स्वादिष्ट चटनी बनता है, एक बार आप ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। ये देखिए कितना यमी लग रहा है और बिल्कुल अलग टेस्ट का है। इसके बाद मैंने जो वो फ्राई इडली बनाया था उसको बनाएंगे। इसके लिए मैंने थोड़ा सा तिल और थोड़ा सा राई डाला है। मैंने फ्राइंग तड़के वाले बर्तन में, आपके पास जैसा भी बर्तन तड़के वाला हो, बड़ा छोटा, उसमें किसी में भी आप बना सकते हो, वो मैटर नहीं करता है। इसके बाद इसको इसमें डाल देंगे और इसको अच्छे से ढक देंगे। बस ढकना जो है वो अच्छे से है ताकि दोनों साइड से पलट के इसको पका लेंगे। ये देखिए हमारा फ्राइड इडली भी बन के मस्त तैयार है। और ये हमारा इडली जो अच्छे से वेजिटेबल और कलर कितना प्यारा आया है दोस्तों, और ये इतना ही सॉफ्ट और बहुत टेस्टी है। एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए। ये देखिए लग रहा है ना यमी, बच्चे बड़े सभी को पसंद आएगा। एक बार आप ज़रूर हेल्दी ब्रेकफास्ट के लिए इसको ट्राई कर सकते हैं। अगर हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। प्लीज़ सब्सक्राइब करें, ये हमारे लिए एक मोटिवेशन का काम करता है। Thank you for watching video.